हाई फ्रेंड वागत है आपका हमारे चनल मी ब्लोक के अदर, आज आपके सामने जो है मैं 4 मियूआ 12 के ऐसे एप्लिकेशन लाया हूं जिनको आप अपने मीव 11 फोन के अंदर यूज कर सेते हैं और मियूआ 12 का लोक अपने 11 फोन के अंदर पास ने वो चार अप्लिकेशन है MIUI 12 का Theme Manager, MIUI 12 का Screen Recorder, MIUI 12 का Security App और MIUI 12 का Weather App तो यह चारों के चारों आप अपने फोन के अंदर बिना रूट किये हुए किसी भी MIUI 11 फोन के अंदर इंस्टाल कर सते हैं हम Redmi Note 8 उसके अंदर हम इस टाइम पर MIUI 11 को रन कर पा रहे हैं जैसे कि आप देख पा रहे हैं, यह MIUI 11 है तो मैं आपको यह चारों अप्लिकेशन जो है इसके अंदर यूज करके लिखा हुआ तो चलिए आज के वीडियो को शुरू करते हैं बड़ शुरू करने से पहले प्लीज चैनल को सब्स्टाइब जरू कर लेका अगर वीडियो पसंद है तो लाइक भी जरूर कर दीदेगा तो सबसे पहली अप्लिकेशन जो हमने अपडेट किया है वह हमको मिवाई 12 का थी मेनेजर तो आपको जो है इस तरीका आपको देखने को बिलता है आपको नए तरीकी कि यहां पर टैब्स उपर देखने को मिलते हैं इसमें आप थीम्स वालपे पर वगड़ा इन सब्स्क् यहां पर आप जो अपने बूत अडिमेशिन, बूत आडियो इन सब को यूज करते हैं जो मोस्ट आवेटेट फीचर इसका यह है कि आव आप इसके अंदर जो है डार्क मोड को यूज कर सकते हैं सब्सक्राइब करते हैं तो पहले आपके थीम मेनेजर में डाक मोड को अध तो ये भी आपको एक निया अपडेट जो है MIUI 12 के अंदर देखने को भिला है, जिसको आप अपने MIUI 11 के फोन के अंदर इसली यूज कर पाते हैं, सिर्फ आपको एक APK फाइल को इंस्टॉल करना है और उसके बाद आप इसको यूज कर पाएंगे, तो सभी APK फाइल्स के लि तो ये देखी हैं, अगर इसके हम सेटिंग्स में जाते हैं, तो माना ये जा रहा है, आपको काफी फिक्स किया गया है, और आप रिकॉर्डिंग करते थे किसी पी चीज के, तो आपको कोई ने कोई इसमें प्रॉब्लम फेस करनी पड़ते थे, आप उस चीज को इसके है, जिसको आपके एक APK के तुरू जो है, अपने MIUI 11 फोन के अंदर इंस्टॉल कर पाते हैं, इसली, फोर्थ अप्लिकेशन जो हमने अपडेट की है, यानि की इंस्टॉल की है, MIUI 12 की वो है वेधर लिटर, आप जो है देख पा रहे हों कि आपको वेधर में एक एनिमेशन फोन के जपर में फोन के अंदर पास प मेंदर अपलिकेशन है, ज़ो हमने अपडेट की है, वो है सीक्योड इसके अंदर एक ट्रिक भी है जो भी आपको दुखाने वाला हों तो यह दिखे एप अनिमेशन जो है पूरा कम्प्लीट ली चेंज हो चुका है सिक्यूरिटी स्कैंड जो है उसका भी एनिमेशन जो है आपको एक नए तरीका एनिमेशन आपको यहापे देखने को बिलता है एक नया तरीक का अनिमेशन आपको यहां पर देखने को मिला है अब मैं आपको बताने वाला हूँ एक इसके अंदर जो है तीकर ट्रिक भी है इसके अंदर हम कुछ और चीजा को चेक कर लेते हैं आपको यहां पर कुछ इस तरीका लेया लेया आउट भी आपको देना है अब वो सीकर्ट ट्रिक क्या है कि अगर आपने सेटिंग्स में जाते हैं और स्पेशल फीचर्स में जाते हैं तो आपको यहां पर कोई भी एक नया आप्शन आपको देखने को मिला है एक बार जो आपके अपने फोन के अंदर आपको यह मीम के वीडियो मैनेजर देखने को मिलता है उसको आपने एक बार लांच करना है तो उसके थूरू आप वीडियो टूल बॉक्स अपने फोन के अंदर यूज़ कर पाएंगे मैं दिखा देता हूँ एक इस तरीके से आपने उस ऐप्लिकेशन की यूज़ करना है यह देखिए मीम वीडियो मैनेजर मेंजर में जैसे आप जाएंगे आपको जिए लेफट साइट पर चोटा सा बार देखने को मिलेगा आप इसको इस तरह के से स्वाइब कीजिए और आपको यहां पर वीडियो टूलबॉक्स यहां पर देखने हो मिलेगा यह ओप्शन जो आपको इसकी सेटिंग्स में चली जाएए और आपको जहां-जहां एप्लिकेशन पर यूज करना है उन सब को आप इनेबल कर लिए जैस आप स्वाइब कीजिए उसके बाद यह option मिल जायागा जहांसा आप रिकॉर्ड कर सकते हैं इस अफिर इस बेग्राइब कर सकते हैं तो जैसे कि हमने इसको गैलरी में एक्टिवेट किया है तो मैं आपको गैलरी में दिखा जाता हूं तो गैलरी में आपको यहां पे फीच इंस्टॉल करते हैं, आपने इनको डाउनलोड करना है, इनपे टैप करना है, और इनको आप अपने फोन के अपर इसली इंस्टॉल कर पाएंगे, आप कुछ नहीं करना है, आपको फोन का बूटर अनलोग करना है, नहीं रूट करना है, तो इस तरीके से ये चारों के चारों device model Redmi Note 8 और MIUI Global Version 11.0.4.0 पहें और यह सारे के सारे एप जो है हमारे फोन के अंदर अपडेट हो गए है और MIUI 12 के अपडेट्स को हम अपने फोन के अंदर यूज कर पा रहें तो इस तरीके से आप जो है अपने MIUI 11 फोन के अंदर के सिस्टम अप्लिकेशन को इंस्टॉल कर से तो मिल करता हूँ आपको आज के वीडियो पसंद आए होगा तो प्लीज वीडियो को सपोर्ट जरू किजएगा लाइक कमेंट शेप और सुब्स्क्राइब करना मत भूला तो मिलते है नेक्स वीडियो में तब तक के लिए टेक कियर और बाबाई